हमें ये फर्क नहीं पड़ता है कि हमारे आगे कौन प्रतिद्वंदी है, कौन भाजपा का प्रत्याशी है, कौन नहीं है, इसका हमको कोई लेना देना नहीं है। हमने अपनी सोच के साथ जो हमारा एक विजन मंडी संसदीय क्षेत्र के लिए है, Himachal Pradesh के लिए है, उस सोच के साथ, एक सकारात्मक सोच के साथ आप लोगों के बीच में हम जो है वो उपस्थित हुए हैं। आज जिस तरीके से एक जहर प्रदेश के अंदर क्षेत्रवाद का, जातिवाद का फैलाने की कोशिश करी जा रही है, और सबसे बड़ी बात आज जो भाजपा की सम्मानित प्रत्याशी है मंडी संसदीय क्षेत्र से, बारी बारी मंच से आकर ये कहती हैं कि कांग्रेस जो है वो हिंदू विरोधी पार्टी है। मैं उनको ये कहना चाहूंगा, मेरी बड़ी बहन, हम आपका बहुत मान सम्मान करते हैं। एक महिला होने के नाते विक्रमादित्य सिंह और मंच पर बैठे सभी साथी, सभी पंडाल में बैठे लोग आपका बहुत मान सम्मान करते हैं। मगर मेरा आपसे ये विनम्र निवेदन है कि जब आप मंच के ऊपर आती हैं, आप जब मीडिया को संबोधित करती है, तो कृपया करके पहले भारत का इतिहास, अपने प्रदेश का इतिहास के बारे में पढ़कर आइए। इस तरीके की जो बयानबाजी आप करती हैं, आपको पता नहीं है Himachal Pradesh देश का पहला राज्य था जहां पर धर्मांतरण का कानून अगर कोई लेकर आया तो कांग्रेस पार्टी की सरकार, राजा वीरभद्र सिंह जी के सरकार में 2005 में यह कानून Himachal Pradesh के अंदर लागू किया गया था।
हेलो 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 देखना माइक आ रहा है माइक।
आप ये जानती नहीं हैं कि अगर देव सदन का निर्माण मंडी के अंदर किसी सरकार ने करवाया, आप ये जानती नहीं है कि कुल्लू के अंदर देव सदन का निर्माण अगर किसी सरकार ने करवाया, आप ये जानती नहीं है कि हमारे कुल्लू दशहरे में जो देवी देवताओं का नजराना अगर किसी सरकार ने शुरू करवाया तो वीरभद्र सिंह जी की सरकार ने Himachal Pradesh के अंदर करवाया। इसलिए ये हिंदुत्व का पाठ, ये एंटी कांग्रेस जो आप भाषणें देती हैं, कृपया करके पहले इतिहास पढ़कर आएं, फिर जाकर मंच पर इस तरीके की बयानबाजी करें। आज भाजपा की प्रत्याशी बड़ी बड़ी बातें करती है। मैं उनसे ये निवेदन करना चाहूंगा, आप कहती हैं कि आप प्रधानमंत्री जी के जो है बहुत आपकी वो बात सुनते हैं। मेरा निवेदन रहेगा, अगर आप सच में हिमाचल के कर्मचारियों की हितैषी हैं तो मन से ये कहिए, मैं कंगना जी को यह चुनौती देता हूं, मन से ये कहिए कि मैं 9000 करोड़ हमारे कर्मचारियों का वापस Himachal Pradesh के अंदर जो ओपीएस का फंसा है उसको लेकर आऊंगी, मगर वो नहीं कहेंगी, क्योंकि वो कर्मचारियों की हितैषी नहीं है, ओपीएस की हितैषी नहीं है। यो वही जयराम जी जिन्होंने उस समय विधानसभा के अंदर ये व्यंग किया था कि अगर कर्मचारियों को ओपीएस चाहिए तो वो चुनाव लड़े। आज उनके भी जो सुर है, आज उनकी भी जो भाषा है वो थोड़ी बदली बदली नजर आ रही है। आज वो भी ओपीएस का समर्थन देते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक है, समय के साथ सब चीजें बदलती है, मगर हमने जो किया, जो कहा, उसको हमने पूरा किया।